Hello friends and my student, pharmaceutical analysis BP one zero two T के इस वीडियो में हम लोग Gravimetric Analysis में Estimation of Barium Sulphate के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो हमारा Barium Sulphate होता है उसका हम लोग यहाँ पे किस तरह से एस्टिमेशन करते हैं, उसके Principle के बारे में बात करेंगे, प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे और इस वीडियो के लास्ट में हम लोग इसके Calculation के बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महमताब सिंह। चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे Estimation of Barium Sulphate के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग इसके यहाँ पे Principle के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि जो हमारा यहाँ पे होता है बेरियम क्लोराइड, उसका हम लोग यहाँ पे मेजर जो वॉल्यूम है उसको यहाँ पे लेते हैं और उसको फिर हम यहाँ पे टाइट्रेटेड करते हैं विद the sulphuric acid के एक जो हमारा डाइल्यूट सोल्यूशन है उससे फिर हम लोग इसका यहाँ पे टाइट्रेशन करते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा यहाँ पे होता है वो सल्फ्यूरिक एसिड, उसका हम लोग जब यहाँ पे टाइट्रेशन करते हैं विद the वो बेरियम क्लोराइड, तो इस कंडीशन में जो हमारा यहाँ पे बेरियम होता है वो यहाँ पे प्रेसिपिटेट आउट होते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है एज वो Barium Sulphate के फॉर्म में ये हमें यहाँ पे प्रेसिपिटेट आउट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में जो हमारी रिएक्शन होती है, अगर हम लोग उसके बारे में बात करते हैं, तो जो यहाँ पे हमारा होता है बेरियम क्लोराइड, उसके अंदर हम लोग जब जो हमारा होता है सल्फ्यूरिक एसिड उसको यहाँ पे ऐड करते हैं, तो इनके बीच में जब यहाँ पे रिएक्शन होती है तो हमें वहाँ पे B A S O four जो हमारा है Barium Sulphate वो यहाँ पे प्रेसिपिटेट आउट होते हुए देखने को प्राप्त होता है और एच सी एल को ये यहाँ पे रिलीज करता है। तो अगर आसान वो तरीके से बात करते हैं तो जो हमारा H two S O four है, इसका जो हमारा होता है एस ओ फोर आयन, हेलो, वो हमारा जो इस प्लेस पे है वो बेरियम आयन उसके साथ में कॉम्प्लेक्स को क्रिएट करता है और ये यहाँ पे B A S O four के फॉर्म में हमें प्रेसिपिटेट आउट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और इस प्लेस पे जो हमारा एच टू है और जो हमारा यहाँ पे वो सी एल टू है, ये आपस में यहाँ पे कंबाइंड होते हैं और ये यहाँ पे एच सी एल के फॉर्म में हमें रिलीज होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो इस कंडीशन में जब हमारा यहाँ पे प्रेसिपिटेशन हो जाता है, जो भी हमारा यहाँ पे है Barium Sulphate वो जब यहाँ पे प्रेसिपिटेटेड हो जाता है तब हम लोग उसको वहाँ पे फिल्टर कर लेते हैं, अच्छे से वॉश कर लेते हैं, अच्छे से ड्राई कर लेते हैं और फिर उसका वेट हम लोग वहाँ पे वो डिटरमाइन कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा यहाँ पे है एक तरह से वो Barium Sulphate है, उसका हमारा कितना यहाँ पे मास है उसको फिर हम लोग यहाँ पे आसानी से कैलकुलेट कर लेते हैं और इस चीज़ को आइडेंटिफाई यहाँ पे कर लेते हैं कि इसके अंदर हमारा कितना बेरियम था उसको हम लोग यहाँ पे आइडेंटिफाई एक तरह से कर लेते हैं। तो अब हम लोग इसके यहाँ पे प्रोसीजर के बारे में बात हम लोग कर लेते हैं कि इसको हम लोग आखिरकार वो किस तरह से हम लोग यहाँ पे एस्टिमेट करते हैं। तो इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं कि एक हम लोग यहाँ पे वो गिवन अमाउंट जो हमारा होता है वो बेरियम जो क्लोराइड है उसको हम लोग एक स्टैंडर्ड फ्लास्क में सबसे पहले यहाँ पे वो ले लेते हैं और फिर इसका जो हमारा होता है एक तरह से वॉल्यूम उसको हम लोग करते हैं वो मेडअप करते हैं टू the hundred M L तक। हम लोग इसका डिस्टिल वाटर को उपयोग करके एक यहाँ पे हंड्रेड एम एल का इसका हम कह सकते हैं कि हम लोग सोल्यूशन यहाँ पे प्रिपेयर कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब इसका हमारा हंड्रेड एम एल जो सोल्यूशन है वो प्रिपेयर हो जाता है तो उसमें से हम लोग यहाँ पे वो ट्वेंटी एम एल इस प्लेस पे यहाँ पे वो पिपेट आउट वो कर लेते हैं और फिर उसको हम लोग यहाँ पे वो टू फिफ्टी एम एल के एक लेते हैं बीकर और उसमें हम लोग उसको वहाँ पे प्लेस कर देते हैं। तो अब हम लोग जो हमारा यहाँ पे वो बीकर है उसके अंदर हम लोग ऐड करते हैं अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे five M L two N S C L को हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं। वो क्योंकि हमारा जो यहाँ पे होगा वो प्रेसिपिटेट जो हमारा होगा एक तरह से Barium Sulphate का जो हमारा प्रेसिपिटेट होगा उसकी अगर हम बात करते हैं तो एसिडिक जो इन्वायरमेंट है उसमें उसकी सॉल्युबिलिटी यहाँ पे हम कह सकते हैं कम से कम होती है, जिसके कारण कि उसका प्रेसिपिटेशन हमें अच्छे से देखने को प्राप्त होगा। इसीलिए हम लोग इस प्लेस पे हल्का सा एच सी एल को इसमें ऐड कर लेते हैं और फिर उसके बाद इसका जो होता है वॉल्यूम एक सौ पचास एम एल तक हम लोग डिस्टिल वाटर को उपयोग करके इसको हम लोग प्रोड्यूस कर देते हैं। तो जब हमारा एक सौ पचास एम एल का यहाँ पे वो सोल्यूशन प्रिपेयर हो जाता है तो उसको फिर हम लोग यहाँ पे हीटेड करते हैं और अच्छे से हम लोग इसको यहाँ पे बॉयल एक तरह से कर लेते हैं। तो जब हमारा इसका जो प्रोसेस है हमारा बॉइलिंग का वो कंप्लीट हो जाता है, अब हम लोग यहाँ पे अपने टाइट्रेशन की प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम लोग अप्रॉक्सीमेटली वो दस से पंद्रह एम एल तक हम लोग लेते हैं, यहाँ पे four N H two S O four को यहाँ पे ऐड करते हैं और इसको हम लोग यहाँ पे ड्रॉप बाई ड्रॉप ऐड करने का यहाँ पे काम करते हैं। तो इस कंडीशन में जब हम लोग इसको यहाँ पे ऐड करते हैं तो जो हमारी होती है स्टरिंग की प्रोसेस उसको वहाँ पे अच्छे से वो सेक करने की जो हमारी प्रोसेस है उसको हम लोग वहाँ पे कांस्टेंट रूप में हमेशा वहाँ पे करते रहते हैं। तो इस कंडीशन में हमें जब यहाँ पे ऐसा वो लगता है कि या हम कह सकते हैं कि जो हमारा H two S O four है उसको हम लोग यहाँ पे तब तक हम ऐड करते हैं जब तक कि जो हमारा है वहाँ पे प्रेसिपिटेशन वो हमें कंप्लीट होता हुआ देखने को प्राप्त वो नहीं होता है। हमें उस प्लेस पे एक तरह से ऐसा वो लगना चाहिए कि अब जो हमारे प्रेसिपिटेट फॉर्म हो रहे हैं वो वहाँ पे कंप्लीटली फॉर्म हो गए हैं, तब तक हम लोग उस प्लेस पे H two S O four को यहाँ पे ऐड करते हुए रहेंगे। तो उसके बाद में हमारा जो वहाँ पे वो सोल्यूशन होता है वो जिसके अंदर हमारा वो प्रेसिपिटेट होता है उसको फिर हम लोग यहाँ पे हीट करते हैं। एक हम लेते हैं यहाँ पे वाटर जो बाथ होता है उसके ऊपर अप्रॉक्सीमेटली पाँच मिनट तक हम लोग इसको हीट करते हैं, जिससे कि जो भी हमारा वहाँ पे प्रेसिपिटेशन हो रहा है वो वहाँ पे कंप्लीट हो जाए, हमारे वो प्रेसिपिटेट कंप्लीटली वहाँ पे फॉर्म हो जाए। इसके लिए हम लोग इसको एक जो वाटर बाथ है उसके ऊपर अप्रॉक्सीमेटली पाँच मिनट तक और हीट करते हैं। तो उसके बाद में अब हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको हम लोग अब यहाँ पे फिल्टर करते हैं। इस कंडीशन में हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं एसलेस जो हमारे फिल्टर, अ, पेपर होते हैं उनको हम लोग फिल्ट्रेशन के लिए यहाँ पे उपयोग करते हैं, जिसमें हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है एक तरह से वॉटमैन नंबर फोर्टी का हमारा होता है फिल्टर पेपर, उसको हम लोग अधिकतर यहाँ पे उपयोग करते हैं हमारी फिल्ट्रेशन की प्रोसेस को कैरी आउट करने के लिए।
अब जब हमारा यहाँ पे फिल्ट्रेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद में यहाँ पे जो हमारा होता है प्रेसिपिटेट, उसको फिर हम लोग यहाँ पे हॉट डिस्टिल्ड वाटर को उपयोग करके अच्छे से वॉश कर लेते हैं, जिससे कि जो भी हमारे वहाँ पे सल्फेट आयन हो सकते हैं वो वहाँ पे कम्प्लीटली रिमूव हो जाए। इसके लिए हम लोग हॉट डिस्टिल्ड वाटर से जो भी हमारा प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ है, एक तरह वो बी एस ओ फोर का जो हमारा वहाँ पे प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ है वो उसको हम लोग अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो उसके बाद में अब जब हमारी वहाँ पे एक तरह से वॉशिंग की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है और हम जो भी हमारा वहाँ पे होता है वो फिल्टर पेपर उसको अच्छे से हम लोग वहाँ पे एक तरह से ड्राई भी कर लेते हैं। तो अब हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारे यहाँ पे वो ड्राइड होते हैं, वो फिल्टर पेपर्स होते हैं, उनको हम लोग अच्छे से वहाँ पे फोल्ड कर देते हैं और फिर उसको हम लोग जो हमारे क्रूसिबल्स होते हैं उनके अंदर हम लोग वहाँ पे प्लेस कर देते हैं। इग्निशन की प्रोसेस को करने के लिए हम लोग इसको क्रूसिबल के अंदर यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। तो इस प्लेस पे हम लोग इस चीज़ का यहाँ पे वो ध्यान रखते हैं कि जो भी हम क्रूसिबल यहाँ पे उपयोग कर रहे हैं उसको हम लोग सबसे पहले उसका जो वेट है वो वहाँ पे हम लोग एक तरह से वो डिटरमाइन कर लेते हैं और उसके बाद में फिर हम उसके अंदर जो हमारे होते हैं वो ड्राइड हमारे फिल्टर पेपर्स होते हैं वो जिनके अंदर हमारा जो है प्रेसिपिटेट वो है उसको फिर हम उसके बाद में उसको प्लेस करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारे वो क्रूसिबल्स होते हैं जिनके अंदर हमारे वो प्रेसिपिटेट होते हैं उसको हम लोग यहाँ पे वो सबसे पहले जो हमारा होता है वो बुनसेन हमारा बर्नर होता है उसके अंदर सबसे पहले हम लोग इसको यहाँ पे प्लेस करते हैं और इसका जो हमारा फ्लेम है वो हमें लो देखने को प्राप्त होता है। तो स्टार्टिंग में हम आसान तरीके से कह सकते हैं कि इसको हम लोग स्टार्टिंग में एट the वो लो फ्लेम हम लोग यहाँ पे हीट करने का काम करते हैं। उसके बाद में हम लोग इसको फिर ट्रांसफ़र करते हैं हमारे इलेक्ट्रिकल जो होते हैं वो बर्नर, वो जिनका हमारा फ्लेम हाई होता है, फिर हम इसको वहाँ पे उसमें ट्रांसफ़र करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो भी हमारा वहाँ पे है क्रूसिबल उसके अंदर हमारा जब जो होता है इग्निशन की प्रोसेस वो कंप्लीट हो जाती है। अब हम इसको यहाँ पे वो डेसिकेटर में हम लोग इसको यहाँ पे ट्रांसफ़र करते हैं और इसको अच्छे से यहाँ पे हम लोग जो है कूल कर लेते हैं। तो जब हमारा ये यहाँ पे अच्छे से एक तरह से कूल हो जाता है तो फिर उसके बाद में फिर हम लोग इसका यहाँ पे वेट वो डिटरमाइन कर लेते हैं। तो इस प्लेस पे जो हमारा यहाँ पे हीटिंग है, हमारा यहाँ पे कूलिंग है और जो हमारा यहाँ पे वेइंग है उसको हम लोग तब तक यहाँ पे रिपीट करते हैं जब तक कि हमारे क्रूसिबल का जो वेट है वो हमें कांस्टेंट वेट के रूप में होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होता है। तो इस कंडीशन में जब ये कांस्टेंट जो वेट है उसको वहाँ पे अटेन कर लेता है तो इसका हमारा यहाँ पे ये मतलब होता है कि जितना भी इग्निशन यहाँ पे होना था वो कंप्लीट हो गया है। अब इसके आगे अब और इग्निशन यहाँ पे हमें देखने को प्राप्त नहीं होगा, ये इस चीज़ को यहाँ पे इंडिकेट करता है। तो जब हमारा यहाँ पे कांस्टेंट वेट आ जाता है, अब हम लोग यहाँ पे Calculation की प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो इस कंडीशन में हमने स्टार्टिंग में ही बात किया था कि जो भी हमारा वहाँ पे क्रूसिबल है उसका वेट हम लोग प्रेसिपिटेट को वहाँ पे उसके अंदर डालने से पहले हम लोग उसका वेट वहाँ पे सबसे पहले पता कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि हमारा इसमें वो सबसे पहले क्या है, that is the mass of the crucible plus वो लिड जो हमारा होता है क्रूसिबल, और जो उसके ऊपर हम लोग वहाँ पे वो लिड लगाते हैं उसका जो हमारा यहाँ पे होगा एक तरह से वेट होगा, उसका हमारा जो यहाँ पे मास होगा वो अगर यहाँ पे है एक्स ग्राम है, और उसके बाद में हमारा जो एक तरह से वो क्रूसिबल था और जो हमारा वो लिड था और उसके अंदर जो हमने अपना वो प्रेसिपिटेट यहाँ पे ऐड किया उसका जो हमारा एक तरह से हम कह सकते हैं कि वेट जब हमारा कांस्टेंट वेट हो जाता है तो उस कंडीशन में इसका जो हमारा एक तरह से वेट है वो अगर यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वाई ग्राम है, तो अब अगर हम लोग यहाँ पे ये कहते हैं कि हमारा जो होगा Barium Sulphate उसका वेट कितना होगा, उसका हमारा कितना यहाँ पे मास होगा, तो उसको हम लोग जो हमारा यहाँ पे एक तरह से y है उसमें से जब x को हम लोग यहाँ माइनस कर देंगे तो उतने ग्राम हमारा Barium Sulphate का वहाँ पे वेट निकल आएगा, मास निकल आएगा। तो अगर हम लोग एक तरह से ये मानते हैं कि जो हमारा यहाँ पे है वो Barium Sulphate, उसका जो हमारा यहाँ पे वेट है वो अगर यहाँ पे वो जेड ग्राम है, तो इस कंडीशन में अब हम लोग इसकी Calculation को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो, तो इस प्लेस पे वो क्या होता है कि वो टू हंड्रेड वो thirty three point three six gram of the B S O four is equal to the one hundred वो thirty seven point three six gram of the barium. तो इसका मतलब क्या है कि जो हमारा यहाँ पे है बी एस ओ फोर है उसका अगर जो वेट है वो यहाँ पे होगा वो टू हंड्रेड वो thirty three point three six gram होगा, तो उसके अंदर जो हमारा यहाँ पे है वो बेरियम है उसका जो हमारा इसके अंदर होगा वेट वो होगा हमारा अप्रॉक्सीमेटली जो वन हंड्रेड वो thirty seven point three six gram हमारा इसके अंदर हमें बेरियम देखने को प्राप्त होगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि हमारा एक ग्राम में ये कितना होगा, तो ये हमारा हो जाएगा, ये होगा हमारा जो वन हंड्रेड वो थर्टी वो सेवन पॉइंट वो थ्री सिक्स अपॉन टू हंड्रेड वो thirty three point three six से जब हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे तो एक ग्राम में हमारा यहाँ पे कितना है बेरियम वो हम लोग आसानी से यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में हमारा है इस प्लेस पे जो हमारा वो Barium Sulphate है वो कितना है, वो जेड ग्राम है। तो अगर हम लोग बात करते हैं वो जेड ग्राम में ये कितना होगा, तो हम लोग सिंपली इसको यहाँ पे जेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस कंडीशन में हम लोग ये यहाँ पे आइडेंटिफाई आसानी से कर सकते हैं कि जो हमारा वहाँ पे है बेरियम वो सल्फेट है उसके अंदर कितना हमारा यहाँ पे बेरियम प्रेजेंट है। तो इस तरह से हम लोग आसानी से हमारा जो है एक तरह से Barium Sulphate है उसमें हमारा कितना यहाँ पे बेरियम है उसको आसानी से एस्टिमेट कर सकते हैं Gravimetric Analysis को यूज़ करके। हाँ, तो I think so जो हमारा वो Barium Sulphate है उसका एस्टिमेशन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वो शेयर करें और हमारा जो वो चैनल का एप्लीकेशन है उसको भी डाउनलोड करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.